जहिंँ दोस्तो जाई जाआइकिसान हमें है राहुल जवान और हम हिस्से में भोरा हरा तैसिल जिला लखिमपुरखिरि एक बड़ा जिला है जहां पर गन्ना और केला दोनगे खिटी भुछतिय थी है किस्म यहां पर गन्ने की बहुत कि अपने दोखेर करें कि अनुभव कैसे हैं और एक बार उनका परीचे लेकर कि फिर हम आगे चर्चा को सुरू करते हैं आपका शुब नाम कर्श कुमार वर्मा लबेतुर पोस्ट रम्या बहर्मा जिला लखेंपु खीरी सारे सरकार बर्माजी की है चलो अच्छा यह बताओ मुझे यह जो ग्राफ रखा यह क्या सोच के बताब पहले से था या मन में था यह मैंने चेक किया एक भाई साब ने लगाया था तो पचासी कुंटल बिगह का गन्ना निकला और लगभग अभी उन्होंने डेड़ गाड़ी पंद्रा तन माल कटवाया है बत्तिस प्लस का यूरिज गया है वह पड़ोस में ही खेते हैं यह मैठड यही था जी इसमें यह दोरी गन्न जो सामने देख रहे हैं उन लोगों को कैसे पता चलेगा यह गन्ने से लाइन की दूरी बताओ मुझे यह पांस फिट उस गन्ने से यह गन्ना यह डाई पिट है नहीं जाता है यह यह यहां से दूरी लिजाता है जो मिट्टी चड़ समझ गया यह और वह ठीक है और यह केले के दूरी पांच फिट यह पांच फिट पर दो लाइन खीचा गन्ना बो दिया फिर अगला तुमने जगह कितनी छोड़ी वहां से यह दस फिट जगह छोड़ दी दस फिट जगह छोड़के तुमने फिर खेला किते दूर लगा उससे दूरी लगा जाए तो इसको पहीं तो आजबरेश तो वहीं पांच शेकाइब तो आगर कोई आदमी अगर सीड़ी ट्रेंच खीच ले मेरे जैसा तो उसके लिए जो दूरी रहेगी वह यह दो लाइनों की दूरी रहेगी आपस में यह तो जादा नहीं लग लग रहेगी लग रहिये हम अगली बार फुदार करेंगे तो वो Ondolko चुंझा ज्यां इत पर रह नहां और यह इस्में मैंने की फचल ली थी अगर मचही की फचल ना लेते तो हमारा केला प्रजरेंट टाइम सब्सकों के ऊपर होता पहली बात रहली मगई दूसरी बात यह है अगली बार करते हैं यह खेत ले लिए अब हमने वहाँ पर लाइन से तीन फिट काफी है आप खेत की मेड से खेत की मेड से हम 8 फिट शोडएंगे नेट जगा आट फिट की जगह पर निसान बनाएंगे वहाँ पार टेक्टर की आग्योली पाईहा रखें पर लुए यह फिट होता है जो लगभग चार पूझ जाता अंदर अंदर जैसे कि यह मेड है खेत की यहां से हमने एक आट फूट का डंडा खीच लिया आट की दूरी पर यह मेरी टेंच की लाइन हो गई और टेंच होता पाँच पीट का पाँच यह ले लिया तो आठ इ लगवत पर दो लाइन दो ने जोड़े है वह पिछली बार में आठ फूट चोड़ूंगा अब यहां आट में चोड़ूंगा और इसकी तुमने दिशा करी है इस वार की पूरा पस्चित अब करेंगे यह हम इस लिए गलती यह हो गई जी लगभा प्रजेंट टाइम तीन कलों का यह गन्ना है 38 और इसमें एक भी खाद नहीं पड़ी है जो मकाई में खाद पड़ी थी वहीं इसमें पड़ी एक भी प्रसेंट खाद नहीं जो आपने बताया था खली डालना वह मैंने नहीं डाल इसमें चलाओ भी बहुत बढ़ तो ओने दिमाग लगाना जाद़ सुरू कर दिया न कुछ बहुत बहुत बदेखो इसको नहीं दिया तो इस चल रहा है उत्त बैस्ति हो ना है तो यह उसके बात का रिजल्ट सामने आ रहा है हर केला तुम्हारा इदर आ जाओं यहां से हर्केला पता भेगना शूरू करद यह बहुत पीछे पड़े हैं कली सिले में लेट हो गया था लिए वह भागना से लेगा लगातार भागे गाए लेट कोई बात ने से इसमें बना यह जुगाट कि वह सामने लगभग गेरा फुट की जगा में ने छोड़ दिया आराम सकते हैं वहां लेवर लेकर जाएंगे एक लाइन साफ करवा लेंगे ट्राली बेख हो जाएगी लेकिन वह तूट जाएगा फिर अगले साथ की दूरी रखो और साथ फिट पर दो लाइन गन्ने की लगाओ तुना मेरी बात और सिंगल पेड़ पांच-पांच पिट पर लगाओ तो वह ज्यादा बेनीफीस है तो कि अब तुम यहां से सोचो अब यह गन्ना खतम इस पेड़ की दूरी की लेकिन इसमें एक बत यह भी है इसमें अठारा सो पलस लगे हैं इसमें लगा है नहीं 21 लगता है थी प्रत विगाओ इसमें अठारा सो पलस लगा है लाइन से लाइन साथ पिट पूरा पूरा है और गन्ना का गन्ना पूरा रहेगा लाइन से क्राफ हो जाएगी क्या इसकी होगी ना उसकी होगी लेना है किसमें यो अ मतल payment मुझा आगले पाथ साल जाना है क्ल åh यह दूरित बेकार जारे पनाओ और यह दूरी का मैं क्या करूंगा तो हमें क्या करना विवस्तेत रूप से काथ फिट पर दो लाइन ताकि बंधाई हो जाए और दो लाइन साधे ट्रेंट से घिच्ट लाओ इस बार मैंने एक चीज चेक की है खेत में अपने रहकर अगर पांच भई पांच ये केला हो पांच भई पांच ये केला हो तो जितन तो थोड़े से हम भटक गए लगे लेके बाद गन्ने पर ध्यान देना चाहिए तर गन्ने के बाद बचा कुछा ध्यान है तो मक्हा पे लगाना चीजिए इसके बीच में यहां पर दो लाएं ने चेलाइन में इसना इसी तर्षी मारत तो यह गलती नहीं करनी है आप कि आप लोग यह गलती ना करें अगर तुम्हें गन्ने के साल लगाना ही अम्मन है तो लाइन से लाइन साथ फिट कर दो मेरे साथ साथ बहुता लोग तो छेपिट में लगा रहा है पांच फिट में फिर यह पती फैल नहीं बाती और ना केले को उतनी जगे मिलती है तो सा बड़े बाजी साला कौन यहां से उठागे इसको कितना बड़े घंडे को तुम ढूंड़ना मस्दूर जीब बाहरा आजेगे साला वहां तक पूली ले जाने मन की है हकीकत तो यह है जालो ठीक है राम राम इसको भाईया